Question is very important. जो क्वेश्चन मैं आज सॉल्व करने जा रहा हूँ ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। So stay tuned with us. अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिए, क्योंकि मैं फ्रिक्वेंटली वीडियोस लाता रहता हूँ। हमारी differential equation सीरीज चल रही है, आप प्लेलिस्ट जाकर चेक कर सकते हैं and also check out the description. Sorry. So हमारे पास जो क्वेश्चन है वो आप थंबनेल पर देख ही चुके हैं। सो, ये क्वेश्चन हम बेसिकली लीनियर differential equation का है। Uh, कुछ क्वेश्चन मैं लीनियर differential equation को सॉल्व करूँगा जो कि सॉल्व करने में बहुत ही क्रिटिकल बन जाते हैं सॉल्व करते करते, ठीक है। सो ये क्वेश्चन हमारे पास है। हमने इसमें किया क्या है, हमने देखिए यहाँ पे लिखा है divide by y square x. ऐसा क्यों किया है हमने? क्योंकि हम नहीं चाहते कि डी वाई बाई डी एक्स के साथ कुछ लगा हो, ठीक। हम नहीं चाहते कि D Y by D x के साथ कुछ मल्टीप्लाई हो रहा हो, तो इस मल्टीप्लाई को हटाने के लिए हम एक्स से डिवाइड करेंगे। इसमें जब इसमें एक्स से डिवाइड करेंगे तो ये एकदम अकेला हो जाएगा, ठीक है। सो वाई स्क्वायर एक्स हमने इस पूरी चीज़ से इस पूरी इक्वेशन को डिवाइड किया, ठीक। अब इसको डिवाइड करने के बाद हमारे पास सामने जो आएगा निकल के वो ये है, ठीक है। So y square d y by d x power ऊपर ले जाएंगे तो वाई की पावर नेगेटिव हो जाएगी, और यहाँ भी वाई को ऊपर ले जाएंगे तो वाई की पावर माइनस वन हो जाएगी। Okay, so log x upon x जो फाइनल इक्वेशन हमारी आई है वो ये है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से आपको सोचना है, यहाँ से आपको सोचना है, थोड़ा सा इस पर ध्यान दीजिएगा। अब देखिए जो डिस्टर्बिंग एलिमेंट है जो, सो देखिए हम इस प्रॉब्लम पे अटक रहे हैं किस वजह से, इस वजह से। अब यहाँ पे दिमाग काम करना बंद कर देगा। सो आपको फोकस करना है क्या, इस पे, वाई पे, ठीक है। सो देखिए y की पावर माइनस वन को जब हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आएगा y की पावर माइनस टू। बस यहीं से काम शुरू हो जाता है। क्या, जब हम इसको y की पावर माइनस वन की जगह रखेंगे z, ठीक, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आ जाएगा ये। कैसे, जब हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे एक्स के रेस्पेक्ट में, ठीक, तो ये आ जाएगा हमारे पास। अब देखिए ये आया हमारे पास, और ये आसान है कि ये आसान है, ज़्यादातर लोग यही कहेंगे कि ये आसान है, ठीक। तो हमने क्या किया, इसको ख़त्म कर दिया। जो हमारा समस्या की जड़ थी जो, वो ये ये ख़त्म हो गया। कैसे, हमने इसको y की पावर माइनस वन की जगह रखा क्या z, इसको डिफ्रेंशिएट किया तो आ गया ये। अब इसकी जगह क्या रख देंगे, अब मतलब इसकी जगह क्या रख देंगे ये, ठीक, ये ये ध्यान से देखिएगा, ठीक है। सो हमने क्या किया, एक बहुत ही स्मार्ट सब्सटीट्यूशन किया, जिससे क्या होगा, हमारे डिस्टर्बिंग एलिमेंट हमेशा के लिए ख़त्म हो गया। इसकी जगह क्या आ गया, d x by d z by d x, ठीक है। सो हमने क्या रख दिया ये ऐसे, ओके, ये माइनस साइन उधर चला जाएगा, तो फाइनल इक्वेशन जो हमारे पास बनेगी वो ये बनेगी, okay. So d z by d x minus से पूरी इक्वेशन मल्टीप्लाई कर देंगे ताकि ये बढ़िया से दिखे, एकदम सिंपल दिखे, ठीक है। हमारा मेन की ऑब्जेक्टिव है इसको सिंपल दिखाना पहले, ठीक है, बाद में सारी चीज़ें होंगी, ठीक। तो हमने देखा कि फाइनल इक्वेशन हमारी ये आई है, ठीक है, z के टर्म्स में और x के टर्म्स में। सो हमारा यहाँ पे आप ध्यान से देखिएगा तो हमारा इंटीग्रेटिंग फैक्टर जो है वो है एक्सपोनेंशियल Integration, मतलब e की पावर ही, मतलब मैंने e की पावर नहीं लिखा है यहाँ पे, e की जगह एक्सपोनेंशियल लिख दिया है। एक्सपोनेंशियल का मतलब ये सब e की पावर में ही है, ठीक है। सो एक्सपोनेंशियल Integration ऑफ इस वन वन बाई एक्स का Integration करेंगे जो नेगेटिव में है, इसका Integration करेंगे तो आएगा लॉग एक्स, ठीक, समझ ही गए। लॉग वन बाई एक्स कैसे आ गया, ये माइनस बाहर चला जाएगा, ठीक है। सो आंसर आएगा लॉग एक्स, और क्योंकि आगे देखिए यहाँ पे लॉग एक्स आंसर आया था हमारा, सही है, लेकिन ये माइनस उधर गया तो क्या होगा, लॉग एक्स की power minus one, so log x power minus one तो one by x log of one by x आ जाएगा आंसर हमारा, ठीक है। सो इस वजह से यहाँ पे log of one by x आया, समझिएगा, ठीक है। नहीं समझ में आया तो कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिए, आपको पता चल जाएगा आंसर। सो ई की power log of one by x, ठीक है। सो इसका आंसर हमारा क्या है, ई की power log x, log something. So log का बेस भी ई है और यहाँ भी ई है, ठीक है। तो हमारा जो, जो इनपुट होता है वो बाहर आ जाता है, ठीक। तो वन बाई एक्स हमारा इंटीग्रेटिंग फैक्टर आया। Multiply integrating factor from first, first equation जो हमारे पास आई थी उससे हम इंटीग्रेटिंग फैक्टर को मल्टीप्लाई करेंगे। मल्टीप्लाई करने पे ये आएगा, पूरे मल्टीप्लाई कर देंगे। देखिए इस पूरी इक्वेशन में मल्टीप्लाई कर देंगे क्या, ये चीज़, तो हमारे पास ये आ जाएगा। अब देखिए ये पूरा एक कंप्लीट differential equation है। कैसे, देखिए यहाँ पे हमारे पास z है और x है, दोनों चीज़ को हम क्या करेंगे, प्रोडक्ट रूल लगाएंगे। तो क्या करेंगे, देखिए सबसे पहले z को आप डिफ्रेंशिएट कीजिए तो आएगा d z by d x, one upon x वैसे ही रखा रहेगा। अगली बार में हम लोग क्या करेंगे, वन अपॉन एक्स को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या आएगा, minus one by x square, ठीक है, और z, ठीक। तो completely d z upon x, इसको जब हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तब आएगा ये पूरी चीज़, ठीक। और इधर क्या है, यहाँ पे Integration साइन लगाएंगे और डी एक्स, ठीक है, मैं यहाँ डी एक्स लिखना भूल गया हूँ एक्चुअली, ठीक। तो इसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे अब, ठीक, Integration ये तो हमारा आ जाएगा आसानी से, लेकिन इसको हमें सॉल्व करने के लिए क्या लगाना पड़ेगा, Integration by पार्ट। सो चलिए हम लोग बाई पार्ट देखते हैं। बाई पार्ट लगाने के बाद हमारे पास जो आंसर आएगा वो ये आएगा, ठीक है। राइट हैंड साइड पे सॉल्व करने के बाद आप लोग इसे सॉल्व कीजिएगा। कुछ क्वेश्चन मैंने बाई पार्ट क्वेश्चन सॉल्व कर रखे हैं, लेकिन कुछ में मैंने बाई पार्ट नहीं सॉल्व कर रखा है। क्यों? क्योंकि ये बहुत आसान था, इसलिए आप, आप खुद ही सॉल्व करिए इसको। ओके, सो हमने क्या किया, बेसिकली यहाँ पे माइनस माइनस कॉमन ले गए बाहर, ये प्लस पूरा हम मल्टीप्लाई, माइनस अंदर से निकला, ये माइनस प्लस हो गया, ठीक है। सो नीचे भी एक्स है यहाँ, तो एलसीएम लेने की ज़रूरत नहीं, तो one plus log x upon x plus c. Okay, so हमने क्या किया, पूरे इक्वेशन में एक्स से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक। तो ये एक्स गायब, ये एक्स गायब, यहाँ सी एक्स हो गया, ठीक है। सो z is equal to हमें पता है वन अपॉन वाई है, ठीक है। सो इसको वाई को उधर मल्टीप्लाई कर देंगे पूरी इक्वेशन में, ठीक। तो देखिए वाई इंटू ये पूरी equation is equal to one, this is the required solution. So ये हमारा रिक्वायर्ड सोल्यूशन है। So stay tuned with us. अगर आपको इस क्वेश्चन में कहीं भी किसी भी प्रकार की दिक्कत आई हो तो आप लोग मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और Instagram पे मुझे प्राइवेटली मैसेज कर सकते हैं। Okay, thank you and stay tuned with us and please do follow me on Instagram and also subscribe to this channel to receive the frequent notifications of all the mathematical videos, or we can say the higher mathematical videos. Thank you for watching.